Hello friends, welcome to Jharkhand Pariksha. मैं Uma Shankar और 10,000 प्लस एमसीक्यू में अभी हम लोग झारखंड सामान्य अध्ययन में jharkhand arts and culture पढ़ रहे हैं। कल से इसमें हिस्ट्री के क्वेश्चंस को भी स्टार्ट कर दिया जाएगा। ओके, तो एक से दो चैप्टर हो जाएगा और धीरे धीरे इसी तरह से ये बढ़ता चला जाएगा। तो ये जो है लेक्चर नंबर लेक्चर नंबर सिक्स है। इसके पहले पाँच लेक्चर हम लोगों ने कंप्लीट किया है। पहला लेक्चर जो था वो झारखंड की जनजातियों का इंट्रोडक्शन था। दूसरा में संथाल जनजाति, उरांव जनजाति, मुंडा और पांचवा में हो जनजाति। सिक्स्थ में ये जो छठा लेक्चर है इसमें हम लोग देखेंगे जो खड़िया जनजाति है इसके क्वेश्चंस का एक्सप्लेनेशन। क्वेश्चन टेस्ट में बाइलिंगुअल फॉर्मेट में अवेलेबल है, आप वहां से क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। और आपने अटेम्प्ट नहीं किया कोई बात नहीं, यहाँ पर मैं बता रहा हूँ क्वेश्चन को आप देखते चलिए और ध्यान में इसको रखिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर वन है, जनसंख्या के अनुसार जनसंख्या के अनुसार झारखंड की जनजातियों में खड़िया जनजाति का कौन सा स्थान है। यहाँ पर एक करेक्शन आप कर लीजिएगा, मैंने टेलीग्राम में मैसेज भी किया था। देखिए नंबर एक पे संथाल है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद उरांव है, फिर मुंडा है, चौथा में हो जनजाति है। यहाँ तक मैंने बताया था। इसके बाद पांचवा जो है ये खरवार, ये भी आप जान चुके हैं। सिक्स्थ में लोहरा। तो यहाँ तक कुछ चेंज नहीं करना है। मैंने जो सेवंथ बताया था वो मैंने खड़िया बता दिया, एक्चुअली यहाँ पर होगा भूमिज, ठीक है, भूमिज जनजाति। और आठवां जो होगा ये होगा खड़िया। तो ये चीज आप करेक्ट जो है करेक्शन कर लीजिएगा। जो भूमिज है, भूमिज सातवें नंबर पे होगा क्योंकि 2.42 परसेंट के आसपास इनकी जनसंख्या है, और खड़िया जो है इनका 2.2 परसेंट के आसपास है। ओके, तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा, एट्थ हो जाएगा, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, खड़िया जनजाति का संकेंद्रण झारखंड के किस क्षेत्र में सबसे ज्यादा है। देखिए आपको जब मुंडा राज्य की स्थापना, मुंडा राज्य के बारे में पढ़ाया गया था तो उस समय आपको ये जानकारी दी गई थी कि जो सूतिया पहान है, जो कि मुंडा राजा के मुंडा राज की स्थापना करते हैं in the guidance of Rishabh Munda, तो क्या होता है कि जो मुंडा राज की स्थापना होती है उसको सात गढ़ में डिवाइड किया जाता है और इक्कीस परगना में डिवाइड किया जाता है। इन गढ़ को फिर फर्दर इक्कीस परगना में डिवाइड किया जाता है। तो ये जो सात गढ़ है इसी में से एक है केसलगढ़, और ये जो केसलगढ़ गढ़ है अभी के हिसाब से सिमडेगा के क्षेत्र है, ठीक है, सिमडेगा के क्षेत्र है। तो ये जो क्षेत्र है केसलगढ़ वाला, ये खड़िया जनजाति का निवास स्थान माना जाता था। तो सबसे ज्यादा इनका जो संकेंद्रण है वो कहाँ है, दक्षिणी छोटा नागपुर में है। और अगर दक्षिणी छोटा नागपुर में ही बोला जाए तो रांची में सबसे ज्यादा इनकी जनसंख्या है। ओके।
क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अब इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि बाकी जगह ये नहीं रहते हैं, बिल्कुल रहते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा दक्षिणी छोटा नागपुर। ओके, नेक्स्ट है खड़िया जनजाति के संबंध में कौन सा कथन गलत है? तो यहाँ पर स्टेटमेंट गलत कौन सा ये बताना। देखिए यहाँ पर तीन क्लासिफिकेशन आपको जानना है। एक है रेशियल क्लासिफिकेशन जो प्रजाति दृष्टि से देखा जाता है। तो जो खड़िया जनजाति है ये किस में आते हैं? ये प्रोटो ऑस्ट्रोलॉइड में आते हैं। ओके, उसके बाद क्लासिफिकेशन जो होता है वो लैंग्वेज पर होता है। तो खड़िया जनजाति के लिए जो भाषा है वो क्या है? वो खड़िया। अब यहाँ पर ध्यान देना है कि खड़िया जनजाति तीन वर्गों में डिवाइडेड है। एक है दूध खड़िया, उसके बाद है ढेलकी खड़िया और इसके बाद है पहाड़ी खड़िया। तो पहाड़ी खड़िया सबसे ज़्यादा अलग है क्योंकि ये बाद में सबर के सबर के सब पार्ट से ऐड हुआ है, ठीक है, इसलिए ये अलग है। तो जो कुछ भी हम लोग पढ़ेंगे वो दूध और ढेलकी के लिए कॉमन मिलेगा, लेकिन वही पहाड़ी के लिए अलग मिल जाएगा। तो इनकी जो भाषा है वो खड़िया है, इनकी भाषा को बोलते हैं खड़िया थार। और ये जो खड़िया थार है ये इसके लिए भाषा परिवार जो है वो इंडो आर्यन है, भाषा भारोपीय है। जबकि दूध और ढेलकी खड़िया के लिए जो भाषा खड़िया है इसका भाषा परिवार ऑस्ट्रिक ऑस्ट्रो एशियाटिक मुंडा भाषा परिवार है। ओके, तो यहाँ पर इनका जो लैंग्वेज है हम लोग अगर कॉमन देखें तो क्या हो जाएगा? खड़िया हो जाएगा। ओके, और ये किस में आ जाएगा? ये ऑस्ट्रो एशियाटिक में आ जाएगा। अगर पहाड़ी खड़िया की बात करें तो इंडो आर्यन में हो जाएगा। ये क्या हो गया? लैंग्वेज के आधार पर। एक है ललित प्रसाद विद्यार्थी जिन्होंने कौन किस तरह का कृषि करता है, किस तरह का प्रोफेशन, उसके हिसाब से इन्होंने क्लासिफिकेशन किया है। तो अब इसमें भी दो चीज याद रखना है। क्या याद रखना है आपको? क्या बताया गया था ललित प्रसाद विद्यार्थी के बारे में कि इन्होंने चार डिवीजन किया है ना। तो चार डिवीजन किया है, एक शिकारी संग्रह करता है, उसके बाद स्थानांतरित कृषि है, फिर साधारण कारीगर है और चौथा में है स्थिर कृषक या फिर अस्थायी कृषि, ठीक है। तो यहाँ पर पहाड़ी खड़िया के लिए आपको याद रखना है कि शिकारी संग्रहकर्ता में आते हैं ये, शिकारी संग्रहकर्ता में पहाड़ी खड़िया, जबकि दूध और ढेलकी खड़िया जो है ये अस्थायी कृषि में आते हैं, अस्थायी स्थिर कृषक में आते हैं। ओके, ये दोनों चीज आपको याद रखना है। तो प्रजाति दृष्टि से ये प्रोटोस्टोलॉइड बिल्कुल सही है और खड़िया इनकी भाषा है ये भी सही है। इनका जो नाम खड़िया पड़ा है तो ऐसी मान्यता है कि इनका जो पेशा हुआ करता था वो पालकी ढोना, मतलब खड़खड़िया ढोना हुआ करता था, तो उसी से नाम इनका पड़ा है खड़िया। सारे सही है, ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मुख्यतः कितने वर्गों में विभाजित किया गया है? तो तीन वर्ग हैं, कौन कौन सा? दूध, ढेलकी और पहाड़ी। तो इसमें जो है दूध और ढेलकी बहुत कुछ सेम मिलेगा, पहाड़ी के लिए अलग मिल जाता है, क्योंकि अभी भी ये जंगलों में रहते हैं, पहाड़ों पर रहते हैं और जंगल के जो कंदमूल होते हैं उसी के उसी के आधार पर जो है अपना जीवन यापन करते हैं। लेकिन ये जो है कृषि करते हैं। अभी जस्ट आपको बताया गया कि ये स्थिर कृषक हो चुके हैं, जो कृषि करेंगे उनकी अर्थव्यवस्था ठीक रहेगी, उनका जीवन यापन ठीक रहेगा। ओके, तो तीन क्लास में डिवाइड किया गया है। इसके बाद एक खड़िया जनजाति का कौन सा वर्ग सबसे ज्यादा समृद्ध है? देखिए सबसे ज्यादा समृद्ध जो है वो दूध खड़िया है और सबसे दयनीय स्थिति जो है वो पहाड़ी खड़िया की है। ये अभी भी पहाड़ों में रहते हैं और पहले जैसा हुआ करता था, ट्राइब्स की जो स्थिति हुआ करती थी वैसे ही ये अभी रहते हैं। तो यहाँ पर इसका आंसर जो सबसे ज्यादा समृद्ध है ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट, सबसे ज्यादा दयनीय किसकी है स्थिति? तो ये पहाड़ी खड़िया है, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब क्या है, गिनिंग ता क्या है? एक्चुअली ये गिनिंग तंग लिखाता है, ये जो है गिनिंग, गिनिंग तंग लिखाता है, ठीक है। तो गिनिंग तंग जो है ये वधु मूल्य है, वधु मूल्य को क्या बोलते हैं? गिनिंग तंग बोलते हैं। ओके, गिनिंग तंग किसको बोलते हैं? वधु मूल्य को बोलते हैं। इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट, खड़िया ट्राइब में सर्वाधिक प्रचलित विवाह कौन सा है? इसमें ध्यान देना है कि विवाह जो करवाया जाता है मीडिएटर के माध्यम से और जिसमें वधु मूल्य गिनिंग तंग लिया ही जाएगा वो अरेंज मैरिज कहलाएगा। और इसमें जो अरेंज मैरिज का नाम है वो क्या है? वो अलोल दाई विवाह है, जो कि सबसे सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। किसी भी ट्राइब में जो बेस्ट मैरिज होता है वो अरेंज मैरिज होता है और यहाँ पर अरेंज मैरिज क्या है? अलोल दाई विवाह है। ओके, ये आप याद रखिएगा। और ये जिसके माध्यम से किया जाता है उसको बोलते हैं अगुआ। तो अगुआ को यहाँ पर खड़िया ट्राइब में या तो सुइया बोलते हैं या फिर इसको बोलते हैं हम लोग अगोर। ओके, तो ये भी आप याद रखिएगा। ऑप्शन डी इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट है, खड़िया ट्राइब में कौन सा विवाह प्रेम विवाह का प्रकार नहीं है? तो राजी खुशी विवाह जो है ये क्या है? ये प्रेम विवाह का प्रकार है। इसको झिंका विवाह भी बोलते हैं, इसको जो है झिंका विवाह भी बोला जाता है, ये आप याद रखिएगा। फिर क्या ढुकू चोलकी, ढुकू चोलकी क्या है कि जो हट विवाह होता है बस उसी को खड़िया में क्या बोलते हैं? ढुकू चोलकी बोलते हैं। हट में क्या होता है, लड़की जबरन जो है लड़के के घर में रहती है, सास ससुर की सेवा करती है, खुद को प्रताड़ित भी करती है, तो ये ढुकू चोलकी हो गया। तापा, तापा विवाह क्या होता है, इसको अपहरण विवाह भी बोलते हैं और दूसरा नाम इसका जो है ये तनीला है। ओके, तो इसमें क्या है कि ये एक तरफा प्यार हो गया और लड़के के द्वारा लड़की का अपहरण कर लिया जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी अलोलदाई विवाह, जो कि सर्वश्रेष्ठ विवाह है, ये अरेंज मैरिज का टाइप है, क्रय विवाह का ही प्रकार है, ऑप्शन डी। इसके बाद है खड़िया ट्राइब में संबंधित किस, खड़िया ट्राइब से संबंधित किस विवाह में लड़की द्वारा लड़के के घर में जबरदस्ती रहा जाता है? तो जबरन जो रहने वाली कहानी है वो कहाँ मिलती है? वो हट विवाह में। और खड़िया ट्राइब में हट विवाह को क्या बोलते हैं? खड़िया ट्राइब में हट विवाह को बोलते हैं ढुकू चोलकी। ओके, ढुकू चोलकी, और इसी को बोलते हैं अनाहुत विवाह। क्या बोलते हैं? अनाहुत विवाह बोलते हैं।
ओके, तो ये आप याद रखिएगा, इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। तापा में क्या होता है? अपहरण होता है, इसको तनिला भी कहते हैं। अलोलदाई सबसे बेस्ट हो गया। उधरा उधरी विवाह जो है ये क्या है? लव मैरिज है, लेकिन परिवार वाले इसमें राजी नहीं होते हैं तो वो लोग जंगल की ओर भाग जाते हैं। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी ढुकू चोल की विवाह। नेक्स्ट है, खड़िया ट्राइब में कौन सा विवाह अपहरण विवाह का प्रकार है? तो ये क्या हो जाएगा? तनीला। तनीला को क्या बोलते हैं? तापा विवाह, ठीक है। इतुत बापला निर्बोलक ये सब क्या है? निर्बोलक हो गया हट विवाह, है ना। ये क्या हो गया? ये हट विवाह किस में? संथाल में, याद है ना, संथाल में ये क्या हो गया? ये निर्बोलक हो गया। और किसी ओकेजन में मांग भरकर शादी कर लेना वो इतुत कहलाएगा। और जो अरेंज मैरिज होता है इसमें खड़िया में, उसको बोलते हैं अपोर्तिपी, अपोर्तीय बोलते हैं। इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है, खड़िया ट्राइब में युवा गृह को क्या बोला जाता है? इसमें गीतियों बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गीतियों। धुमकुड़िया बोला जाता है उरांव में, घोटुल बोला जाता है संथाल में। इसका आंसर ऑप्शन ए गीतियों हो जाएगा। नेक्स्ट, कार्तिक पूर्णिमा को किस रूप में मनाया जाता है? तो कार्तिक पूर्णिमा जो होता है इसको बंदई के रूप में मनाते हैं। ध्यान रखिएगा कि इस दिन देखिए हम लोग क्या जानते हैं कि सोहराई जो है ये कार्तिक अमावस्या में होता है, दीपावली के दिन। और इस दिन क्या होता है? इस दिन जो है आ, कार्तिक पूर्णिमा, कार्तिक अमावस्या में पशुओं की पूजा की जाती है, इसी को बोलते हैं सोहराई। लेकिन खड़िया जनजाति में पशुओं की जो पूजा होती है वो कार्तिक पूर्णिमा में होती है, ना कि कार्तिक अमावस्या में। ओके, तो ये आप याद रखिएगा, सोहराई नहीं बोलते हैं इसको, इसको बोलते हैं बंदई। क्या बोलते हैं इसको? बंदई बोलते हैं, ठीक है। इसका आंसर ऑप्शन बी। उसके बाद आप देख रहे हैं जाओ डैम, तो ये क्या नवाखानी है, ठीक है, ये जो है नवाखानी है। नेक्स्ट, एक मिनट मैं जरा चेक कर लूँ। ओके, सब कुछ ठीक है। ओके, अगला क्वेश्चन है, नया अन्न नहीं नया अन्न। नया अन्न जब ग्रहण किया जाता है तो जो फेस्टिवल मनाया जाता है इसको बोलते हैं जो ओ डेम, जो ओ डेम बोलते हैं, या फिर इसी को नयो देम बोलते हैं, नयो देम बोलते हैं, और इसी को जो है धान नुआ किया बोलते हैं। तो नया अन्न ग्रहण करने के समय, नया अन्न जब घर में आता है तो उस समय इस फेस्टिवल को मनाया जाता है। ओके, तो धान नुआ खाई, नयोदयम, ये सब यही सब हो गया, ठीक है, धान नुआ खाई। अच्छा, यहाँ पर ये ऑप्शन ए और बी सही है, लेकिन बा बीड़ी भी दे दिया गया है। एक्चुअली बा बीड़ी जो होता है ये क्या होता है? ये धान बुनी होता है। ये जो है ये धान बुनी के समय है ना, धान को जब धान की रोपनी की जाती है तो उस समय ये मनाया जाता है। ऑप्शन ए और बी, सी बिल्कुल नहीं होगा। तो चूंकि यहाँ पर हम लोग को एक से ज़्यादा आंसर मिल रहा है तो आंसर डी आंसर कर सकते हैं। क्लियर। नेक्स्ट है।
नेक्स्ट है, देहुर किस जनजाति का धार्मिक प्रधान है? एक्चुअली देहुर देहुर नहीं होता है। देखिए अगर हम लोग ग्राम पंचायत की बात करें, अगर हम लोग ग्राम पंचायत की बात करें तो आपको ध्यान देना है कि इसमें जो पंचायत होता है ग्राम पंचायत, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं धीरा पंचायत। धीरा पंचायत हो गया। अब इसमें जो हेड होता है वो क्या होता है? महतो होता है, महतो होता है। और इसका जो धार्मिक प्रधान होता है, ओके, इसका जो धार्मिक प्रधान होता है उसको देख लेते हैं। देखिए महतो हो गया, धार्मिक प्रधान जो होता है ये होता है कालो, या फिर इसको बोलते हैं पाहन, ठीक है, ये हो गया। लेकिन ये किसके लिए हुआ? ये हुआ जो दूध खड़िया और ढेलकी खड़ियां हैं। अगर हम लोग बात करें जो पहाड़ी खड़ियां हैं तो उनके लिए जो प्रशासनिक प्रधान होगा वो क्या कहलाएगा? वो कहलाएगा डंडिया, ओके। और जो धार्मिक प्रधान है वो कहलाएगा देवरी। देवरी बोलते हैं, देहुर नहीं बोलते हैं। तो यहाँ पर ये जो है धार्मिक प्रधान हो गया किसका? पहाड़ी खड़िया का, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है खड़िया ट्राइब में गिरिंग बेरी का संबंध किससे? तो ये जो है अपने भगवान को गिरिंग बेरी बोलते हैं। गिरिंग बेरी किसको बोला जाता है? अपने भगवान को जो है गिरिंग बेरी बोलते हैं। ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा। गिरिंग बोरी, गिरिंग बेरी बोलते हैं या फिर धर्मराजा बोला जाता है। नेक्स्ट, पहाड़ देवता को क्या बोलते हैं? तो जो पारदुबो है यह पहाड़ देवता हो गया, बोरम जो है यह वन देवता हो गया, गुमी जो है सरना देवी को बोलते हैं और धर्मराजा सभी भगवान को। नेक्स्ट है खड़िया ट्राइब में वन देवता को क्या बोलते हैं? पारदुबो हो गया पहाड़ देवता, गुमी सरना देवी, ओके, बोरोम क्या हो गया? वन देवता, धर्मराजा ओवरऑल भगवान। नेक्स्ट वन जो है सरना देवी को क्या कहते हैं? खड़िया सरना देवी को क्या कहते हैं? तो सरना देवी को जो बोला जाता है वो है गुमी, ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा, गुमी बोला जाता है। कालो जो है, कालो धार्मिक प्रधान है, कालो या पहान, जब लोग बात करेंगे डेहरिया दूध खड़िया की, ओके, ये चीज आपको याद रखना है। और दिहुरी जो है ये एक्चुअली देवरी होता है, पहाड़ी खड़िया का धार्मिक प्रधान है, ऑप्शन बी इसका आंसर। और ये जो है ये लास्ट क्वेश्चन है, प्रमुख देवता कौन है? तो प्रमुख देवता जो होते हैं इनको बेला भगवान बोला जाता है या फिर इन्हीं को ठाकुर बोला जाता है, जो कि सूर्य देवता के समान है, ठीक है। तो ये बीस ट्राइब हुआ, बीस क्वेश्चन हो गया खड़िया ट्राइब से। और आज मंडे है तो मंडे से सारे क्वेश्चंस अब कंटिन्यू चलेंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you for watching Jharkhand Pariksha.